वंदे मातरम, आप सभी का Network 10 में स्वागत है। मैं हूं Sanjay giri goswami. देश में लोकसभा के चुनाव चल रहे हैं और इसलिए हम आपको राजनीति की वो कड़ियां बता रहे हैं, वो चीज बता रहे हैं कि जो खिलाड़ी हैं, राजनीति के खिलाड़ियों की बात नहीं कर रहे हैं, जो वास्तव में खिलाड़ी हैं और वो राजनीति के भी खिलाड़ी बन गए, उनकी बात कर रहे हैं। और बड़ी दिलचस्प जानकारी आपके बीच में लेकर आ रहे हैं। आज हम आपको उन खिलाड़ियों के बारे में बताएंगे जो राजनीति में भी किस्मत आजमा चुके हैं। वैसे तो हम सभी खेलों की बात करेंगे, लेकिन क्रिकेट ऐसा खेल है जिसके सबसे ज्यादा खिलाड़ी राजनीति में आए हैं। ऐसा कहा जाता है कि क्रिकेट में भी राजनीति ज्यादा होती है, तो शायद उनको राजनीति वहां से आ जाती है, ऐसा लोग कहते हैं। और आइए सबसे पहले हम जानते हैं उन भारतीय क्रिकेटरों के बारे में जो राजनीति की नाव में पैर रख चुके। सबसे पहले हम नाम लेते हैं मंसूर अली खान पटौदी जी का। जी हाँ, भारत में नवाब पटौदी के नाम से मशहूर और भारत के बेहतरीन कप्तानों में शुमार मंसूर अली खान पटौदी ने भी राजनीति में खुद को आजमाया था, लेकिन टाइगर पटौदी को जो प्यार क्रिकेट के मैदान पर मिला वह राजनीति में नहीं मिला। विशाल हरियाणा पार्टी की ओर से उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ पचहत्तर में खुद को चुनाव मैदान में आजमाने वाले नवाब पटौदी को दोनों ही बार हार का सामना करना पड़ा। टाइगर पटौदी के जो पिताजी थे इफ्तियार खान अली खान पटौदी, वो भी भारतीय टीम के लिए खेले। मंसूर अली खान पटौदी ने उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ पचहत्तर के बीच भारत के लिए लगभग 46 टेस्ट मैच खेले और हर बार उन्होंने अपनी एक छाप छोड़ी, लेकिन राजनीति में वो छाप नहीं छोड़ पाए। एक और नाम, एक ऐसा नाम जो राजनीति के साथ-साथ जो फिल्मी दुनिया है वहां पर भी बड़ा मशहूर है और राजनीति के अंदर भी बड़े मशहूर हैं, क्रिकेट के अंदर भी उन्होंने लोगों के दिलों पर राज किया है। जी हां, बात कर रहे हैं नवजोत सिंह सिद्धू की। नवजोत सिंह सिद्धू ने अपने राजनीतिक सफर की शुरुआत साल 2004 में बीजेपी में आने के साथ की थी, लेकिन पार्टी में अंदरूनी मतभेदों के कारण उन्होंने 2016 में भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़कर कांग्रेस ज्वाइन कर ली। सिद्धू ने अपने क्रिकेट कैरियर में इक्यावन टेस्ट मैचों में 42 से अधिक की औसत से बत्तीस सौ दो रन बनाए। वहीं अपने एक दिवसीय कैरियर में 136 मैच खेलते हुए सैंतीस दशमलव जीरो आठ की औसत से चार हजार चार सौ तेरह रन बनाए थे।
नवजोत सिंह सिद्धू पंजाब के अंदर जाना माना चेहरा रहा है। ये अलग है कि राजनीति के अंदर उनके ऊपर गंभीर आरोप भी लगे। उसके अलावा यहां तक रहे कि उनको जेल भी जाना पड़ा। अब हम बात करते हैं गौतम गंभीर को लेकर। गौतम गंभीर राजनीति में सफलता पाने वाले पूर्व भारतीय क्रिकेटरों में से एक हैं। गंभीर ने 2019 लोकसभा चुनाव में पूर्वी दिल्ली सीट से जीत दर्ज की थी। उन्होंने आम आदमी पार्टी की आतिशी को हराया था। गौतम गंभीर लोकसभा चुनाव 2024 में किसी भी सीट पर दावेदारी पेश नहीं कर रहे थे। गंभीर का कहना था कि वो भविष्य में क्रिकेट को ही अधिक महत्व देना चाहते हैं, मतलब कि राजनीति उनको भी पसंद नहीं आई और वो वापस क्रिकेट की दुनिया में चले गए। बात करते हैं कीर्ति आजाद को लेकर। कीर्ति आजाद के पिता भगवत झा आजाद बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रहे और कीर्ति ने भी क्रिकेट छोड़ने के बाद राजनीति में कदम रखा था। वो भारतीय जनता पार्टी से दरभंगा की सीट पर तीन बार सांसद बने, लेकिन 2019 में कांग्रेस का दामन थामा और अब तृणमूल कांग्रेस के साथ आ गए हैं। कीर्ति आजाद 2024 में बंगाल की वर्तमान दुर्गापुर सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। उन्होंने अपने क्रिकेट कैरियर में मात्र सात टेस्ट मैच खेलते हुए 135 रन बनाने के साथ साथ तीन विकेट भी लिए थे। दूसरी तरफ एक दिवसीय क्रिकेट कैरियर में उन्होंने 25 मैचों में दो सौ उनहत्तर रन ही बनाए और साथ ही सात विकेट भी चटकाए। मतलब कि एक ऑलराउंडर के तौर पर वो हमेशा टीम के अंदर बने रहे। बात करते हैं एस श्रीसंत की। जी हाँ, वैसे तो क्रिकेट उनके लिए कोई बहुत ज़्यादा सुखद संदेश कभी लेकर नहीं आया और आरोप प्रत्यारोप के बीच में वो वहां पर भी रहे, लेकिन 2016 में केरल विधानसभा चुनाव में तिरुवनंतपुरम की सीट से दावेदारी पेश करने के कारण वो सुर्खियों में आ गए। उन्हें भारतीय जनता पार्टी का साथ मिला था, लेकिन चुनावी मैदान में उन्हें हार झेलनी पड़ी थी। श्रीसंत ने अपने टेस्ट कैरियर में 27 मैच खेलते हुए सतासी विकेट चटकाए और तिरपन वनडे मैच में पिछहत्तर विकेट हासिल किए थे। इसके साथ ही उन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में 10 मैच खेलते हुए 60 विकेट लिए थे। अब बात करते हैं एक और कप्तान की, मोहम्मद अजरुद्दीन की। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान मोहम्मद अजरुद्दीन ने साल 2009 में कांग्रेस का हाथ थामा था। 2009 में लोकसभा चुनाव में उन्हें उत्तर प्रदेश की मुरादाबाद सीट से जीत मिली, लेकिन 2014 के चुनाव में उन्हें हार झेलनी पड़ी। उन्होंने पिछले साल तेलंगाना विधानसभा चुनाव में भी जुबली हिल्स क्षेत्र से दावेदारी पेश की थी, लेकिन वहां भी उन्हें हार का सामना करना पड़ा। अगर उनके कैरियर की बात करें तो निन्यानवे टेस्ट मैच खेलते हुए 6215 और 334 वनडे मैचों में 9378 रन उन्होंने बनाए थे। लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो राजनीति की पिच पर वो भी बोल्ड हुए।
बात करते हैं मोहम्मद कैफ को लेकर। मोहम्मद कैफ अपने आप में एक बड़े खिलाड़ी के तौर पर रहे हैं और अगर फील्डिंग की बात करें तो उनका नाम मशहूर फील्डरों में भी आता है। 2014 लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के लिए उत्तर प्रदेश की फूलपुर सीट से उन्होंने चुनाव लड़ा, लेकिन वो अपनी पहली चुनावी परीक्षा को पास नहीं कर पाए। कैफ ने अपने कैरियर में 13 टेस्ट मैच खेले, 624 रन बनाए और 125 वनडे मैच में 2753 रन बनाए थे। लेकिन वहीं राजनीति की पिच पर उनकी पहली बॉल पर वो बोल्ड हो गए। अब ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने भी क्रिकेट की तरफ ही वापस जाना उचित समझा। बात करते हैं एक और क्रिकेटर की, जी हाँ, हरभजन सिंह उर्फ भज्जी की। हरभजन सिंह ने 2021 में क्रिकेट को अलविदा कह दिया था और वो अभी आम आदमी पार्टी से राज्यसभा के सांसद हैं। हरभजन सिंह ने अपने कैरियर में 103 टेस्ट मैच खेलते हुए 2224 रन बनाए और साथ ही 417 विकेट भी झटके। इसके अलावा उन्होंने एक दिवसीय क्रिकेट मैच में 236 जो मैच उन्होंने खेले वहां उन्होंने दो सौ उनहत्तर विकेट चटकाए थे। उन्होंने टी ट्वेंटी कैरियर में भी 25 मैच खेले और 28 विकेट लिए थे। मतलब कि जिस तरीके से वो क्रिकेट में शानदार रहे, वैसे ही राजनीति में भी उनको जो पहली गेंद उन्होंने की उस पर विकेट मिल गया, मतलब कि वहां पर वो सक्सेस हो गए और आज राज्यसभा सांसद है। बात करते हैं मनोज तिवारी को लेकर। जी हाँ, मनोज तिवारी ने 2021 में पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में तृणमूल कांग्रेस की ओर से शिवपुर सीट पर जीत हासिल की थी। वो इस समय पश्चिम बंगाल सरकार में खेल मंत्री हैं। मनोज तिवारी ने अपने अंतर्राष्ट्रीय कैरियर में 12 वनडे मैच खेले हैं, जिनमें उन्होंने दो सौ सतासी रन बनाने के साथ ही साथ 5 विकेट भी चटकाए हैं। वहीं उन्होंने 3 टी ट्वेंटी मैचों में केवल 15 रन बनाए थे। और आप देखिए, भले ही वो क्रिकेट में कुछ खास ना कर पाए हों, लेकिन राजनीति के वो माहिर खिलाड़ी बनते नजर आ रहे हैं। बात करते हैं चेतन शर्मा को लेकर। पूर्व भारतीय क्रिकेटर चेतन शर्मा ने 2009 में लोकसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी की ओर से फरीदाबाद सीट पर चुनाव लड़ा, लेकिन जीत नहीं पाए। उसके बाद उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया था और फिर कभी चुनाव नहीं लड़े। चेतन शर्मा भारतीय क्रिकेट टीम के चीफ सेलेक्टर भी रह चुके हैं। उन्होंने अपने कैरियर में 23 टेस्ट मैच खेलते हुए इकसठ विकेट लिए थे और पैंसठ वनडे मैचों में सड़सठ विकेट चटकाए थे। मतलब राजनीति की पारी कोई ज्यादा खास उनके काम नहीं आई। बात करते हैं विनोद कांबली को लेकर। विनोद कांबली क्रिकेट में एक बड़ा नाम रहा है। अगर राजनीति की बात करें तो 2009 में महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में लोक भारती पार्टी की ओर से विखरोली सीट पर उन्होंने चुनाव लड़ा था, जिसमें उनके हाथ सफलता नहीं लगी थी। कांबली ने अपने कैरियर में 17 टेस्ट मैच खेले जिनमें उन्होंने चौवन दशमलव दो की औसत से एक हजार चौरासी रन बनाए। इसके अलावा उन्होंने एक दिवसीय क्रिकेट में 104 मैच खेलते हुए 2477 रन बनाए, लेकिन राजनीति की पिच पर वो नाकामयाब रहे और यही कारण है कि कांबली भी वापस क्रिकेट की ओर नजर आए। यहां लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटेंगे आपके बीच।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आज बात कर रहे हैं वो भारतीय खिलाड़ी जो खिलाड़ी भी रहे हैं खेल के और जो राजनीति के भी खिलाड़ी रहे हैं। एक और बड़ा नाम, जी हां, जिनको क्रिकेट की दुनिया का भगवान भी कहा जाता है, बात कर रहे हैं सचिन तेंदुलकर को लेकर। सचिन तेंदुलकर क्रिकेट के मैदान पर बड़े चेहरे रहे हैं और उनका नाम क्रिकेट की दुनिया में बड़े अदब से लिया जाता है। जब वो आउट होते हैं तो घरों में टीवी बंद हो जाते थे। सचिन सिर्फ एक प्लेयर नहीं थे बल्कि करोड़ों हिंदुस्तानियों की उम्मीद भी रहे हैं। खेल के मैदान के बाद सचिन तेंदुलकर राज्यसभा सदस्य भी बने। दरअसल भारत के राष्ट्रपति को अधिकार है कि वो साहित्य, खेल, कला, विज्ञान और समाज सेवा से जुड़े 12 लोगों को बतौर राज्यसभा सांसद मनोनीत कर सकते हैं। इसी के तहत साल 2012 में तत्कालीन राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने सचिन तेंदुलकर को राज्यसभा सदस्य मनोनीत किया था, लेकिन वे शायद इस रोल के लिए तैयार नहीं थे। राज्यसभा में सचिन की अटेंडेंस को लेकर कई बार सवाल भी उठे। यहां तक कि सचिन तेंदुलकर ने राज्यसभा में अपना पहला सवाल सदस्यता मिलने के तीन साल बाद पूछा। समाजवादी पार्टी के तत्कालीन सांसद नरेश अग्रवाल ने इस मामले को राज्यसभा में पॉइंट ऑफ ऑर्डर के तहत उठाते हुए कहा था कि सचिन तेंदुलकर और रेखा समेत नामित सदस्य बजट सत्र में राज्यसभा की कार्रवाई में शामिल नहीं हुए हैं। यदि ये लोग लगातार सदन नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब ये लोग इसके लिए इच्छुक नहीं है। ऐसे में क्या इन लोगों को इस्तीफा नहीं दे देना चाहिए? खैर, 2018 में सचिन तेंदुलकर का कार्यकाल पूरा हुआ और उसके बाद उन्होंने राजनीति का रुख नहीं किया। ऐसा कहा जाता है कि राजनीति में उनकी जगह नहीं थी, उनकी जगह वापस खिलाड़ियों के बीच थी और आज भी खिलाड़ियों के बीच में सचिन तेंदुलकर लगातार देखे जाते हैं। एक और बड़ा नाम कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़, जी हां, निशानेबाज, और सेना में अपनी प्रतिभा दिखाने के बाद उन्होंने राजनीति में कदम रखा। राजनीति में कदम रखने वाले कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ भी राजस्थान के उन चुनिंदा नेताओं में शुमार हैं जिन्होंने अपनी सियासी पारी की धमाकेदार शुरुआत की थी। राजनीति में कदम रखने और उसके बाद पहली बार में जीत हासिल कर नरेंद्र मोदी कैबिनेट के सदस्य तक वो बने। वे खेल मंत्रालय के साथ साथ ही सूचना और प्रसारण जैसे महत्वपूर्ण विभागों की जिम्मेदारी भी संभाल चुके हैं। राज्यवर्धन ने 2004 में हुए एथेंस ओलंपिक में पुरुष डबल ट्रैप में निशानेबाजी में अचूक निशाना लगाकर पहला व्यक्तिगत रजत पदक जीता था। यहीं से उनकी जिंदगी एक नई राह पर चल पड़ी थी। उसके बाद राठौड़ ने निशानेबाजी में कई और अहम मुकाम पाए। उन्होंने वर्ष 2013 में स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति लेकर राजनीति में कदम रखा। ओलंपिक में रजत पदक जीतने के बाद वो यूथ आइकॉन के तौर पर स्थापित हुए।
राठौड़ ने बाद में बीजेपी ज्वाइन की और 2014 में हुए लोकसभा चुनाव में राठौड़ पर भारतीय जनता पार्टी ने भरोसा जताते हुए जयपुर ग्रामीण सीट से उनको प्रत्याशी बनाया। अपने पहले ही चुनाव में राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने शानदार जीत हासिल कर अपनी लोकप्रियता दिखा दी। पहली बार सांसद बनते उन्हें मोदी कैबिनेट का हिस्सा बनने का सुनहरा मौका भी मिला। वहीं राज्यवर्धन सिंह राठौर अभी राजस्थान में विधायक हैं और राजस्थान सरकार में मंत्री भी हैं। अब बात करते हैं एक और बड़े खिलाड़ी, जी हां, मुक्केबाज विजेंद्र सिंह को लेकर। भारत के पहले ओलंपिक पदक विजेता विजेंद्र सिंह भी राजनीति का हिस्सा बने। उन्होंने 2019 का लोकसभा चुनाव कांग्रेस उम्मीदवार के रूप में दक्षिण दिल्ली निर्वाचन क्षेत्र से लड़ा था, लेकिन वो यहां पर असफल रहे। विजेंद्र सिंह साल 2008 में बॉक्सिंग ओलंपिक मेडल जीत चुके हैं। इसके अलावा कॉमनवेल्थ गेम में भी मेडल जीत चुके हैं। राहुल गांधी के साथ भारत जोड़ो यात्रा में भी नजर आए थे। विजेंद्र जाट समुदाय से आते हैं, जिसका हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान में बड़ी संख्या में सीटों पर राजनीतिक प्रभाव रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपिंदर सिंह हुड्डा सरकार ने बॉक्सिंग में विजेंद्र की उपलब्धियों के चलते उन्हें सम्मान स्वरूप हरियाणा पुलिस में डीएसपी की पोस्ट दी थी। 2008 में विजेंद्र ने बीजिंग ओलंपिक में कांस्य पदक जीता। इसके बाद हुड्डा सरकार ने उन्हें डीएसपी बनाया था। वर्तमान में विजेंद्र सिंह ने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है और ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि विजेंद्र सिंह जो आगामी हरियाणा का चुनाव है उसके अंदर वो वहां पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हो सकते हैं। अब एक और बड़े नाम की ओर चलेंगे, एक ऐसा नाम जिन्होंने फिल्मी दुनिया में भी और खेल की दुनिया में भी एक अमिट छाप छोड़ी है, आज भी लोग जिनको याद करते हैं। हम बात कर रहे हैं अजय पहलवान रुस्तम हिंद दारा सिंह की। जी हाँ, दारा सिंह भी राजनीति में हाथ आजमा चुके हैं। उन्होंने कुश्ती और फिल्मी दुनिया में ही अपने जौहर नहीं दिखाए, बल्कि देश की राजनीति में भी अहम भूमिका निभाई। वे देश के पहले ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्हें राज्यसभा का सदस्य नामित किया गया था और वे कई मंत्रालयों की अहम कमेटियों के सदस्य भी रहे हैं। दारा सिंह का जन्म 19 नवंबर 1928 को अमृतसर में हुआ था। दारा सिंह रुस्तम पंजाब के बाद रुस्तम हिंद बने। उन्नीस सौ अड़सठ में उन्नीस सौ अड़सठ में जुथेस को धूल चटाकर उन्होंने रेसलिंग में वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती। जापान प्रो रेसलिंग अलायंस में 1955 में रांची में दारा सिंह का मुकाबला किंग कोंग के साथ हुआ था। उस समय दारा सिंह 130 किलो के थे और किंग कोंग 200 किलो के थे। किसी को भी दारा सिंह के जीतने की उम्मीद नहीं थी, लेकिन दारा सिंह ने किंग कोंग को न केवल हराया बल्कि उसे रिंग से बाहर भी फेंक दिया था। किंग कोंग को हराने के बाद दारा सिंह को रातों रात पूरी दुनिया में हाथों हाथ लिया गया और पूरे विश्व में उनका नाम हो गया। उन्नीस सौ तिरासी में उन्होंने रेसलिंग की दुनिया से रिटायरमेंट ले लिया था। इस बीच वे फिल्मों में भी काम करने लगे। दारा सिंह ने एक से बढ़कर एक सफल फिल्में दी। यहां तक कि धारावाहिक रामायण में उन्होंने हनुमान का किरदार निभाया और इस किरदार ने उन्हें हमेशा के लिए अमर कर दिया। फिल्मों में अपना दमखम दिखाने के बाद दारा सिंह ने राजनीति की दुनिया में भी दस्तक दी।
उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे के दौरान बीजेपी ज्वाइन करके अपने राजनीतिक कैरियर की शुरुआत की थी। साल 2003 में वे राज्यसभा सांसद बने। इसके अलावा वो जाट महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे, जिससे अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी में वो एक ऐसा चेहरा रहे हैं जो हमेशा जाटों को साधने में अग्रिम जो पंक्ति के नेता है उसमें उनकी गिनती होती रही। एक और नाम प्रवीण कुमार सोबती। जी हाँ, प्रवीण कुमार सोबती एक फेमस प्लेयर थे। इंटरनेशनल खिलाड़ी प्रवीण हैमर और डिस्कस थ्रो के दिग्गज खिलाड़ी थे। एथलीट प्रवीण ने चार बार एशियाई खेलों में दो गोल्ड, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। दो बार ओलंपिक खेलों में भी भारत का प्रतिनिधित्व कर चुके थे। बीएसएफ में कमांडेंट प्रवीण कुमार सोबती की डील डोल की वजह से उन्हें एक्टिंग की दुनिया में काम मिला तो लगी लगाई नौकरी छोड़कर शोबीज में कूद पड़े। प्रवीण को सबसे पहले डायरेक्टर रविकांत नागाइच ने काम दिया था। इसके बाद रक्षा, युद्ध, इलाका, मोहब्बत के दुश्मन जैसी फिल्मों में काम किया, इन्हें शोहरत मिली। लेकिन इन्हें शोहरत मिली महाभारत धारावाहिक से। जी हाँ, गदाधारी भीम के रोल से। इस रोल की वजह से आज भी प्रवीण को याद किया जाता है। उन्होंने 2013 में आम आदमी पार्टी ज्वाइन की और वजीरपुर से दिल्ली असेंबली के लिए चुनाव लड़ा, लेकिन राजनीति की पिच पर वो हार गए। इसके बाद 2014 में प्रवीण ने बीजेपी का हाथ थाम लिया। वे भाजपा में सक्रिय रहे लेकिन राजनीति से दूर रहे और 7 फरवरी 2022 को उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। अब आपको वर्तमान में जो लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं कुछ बड़े खिलाड़ी, उनके बारे में बता देते हैं। देवेंद्र झझारिया, पद्म भूषण से सम्मानित जेवलिन थ्रोअर देवेंद्र झझारिया को इस बार भारतीय जनता पार्टी ने राजस्थान के चूरू से टिकट दिया है। बयालीस साल के झझारिया खेल जगत का एक जाना पहचाना नाम है और वो पैरा भाला फेंक एथलीट रह चुके हैं। झझारिया का जन्म चूरू में हुआ था। झझारिया अब थार रेगिस्तान के प्रवेश द्वार के तौर पर जाने जाने वाले चूरू से ही अपनी राजनीतिक पारी की भी शुरुआत कर रहे हैं। आपको बता दें कि चूरू क्षेत्र को गर्मी और सर्दी के मौसम में अपने रिकॉर्ड तापमान के लिए भी जाना जाता है। देवेंद्र झझारिया की कहानी काफी मार्मिक है। झझारिया ने महज आठ साल की उम्र में एक पेड़ पर चढ़ते समय बिजली के तार के संपर्क में आने के बाद अपना बायां हाथ गंवा दिया था, लेकिन इसके बावजूद उनके हौसलों में कोई कमी नहीं आई और आगे चल के उन्होंने भारत का नाम रोशन किया। एक और बड़े खिलाड़ी यूसुफ पठान, भारत के हरफन मौला खिलाड़ी यूसुफ पठान क्रिकेट की दुनिया से आते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 के जरिए वो भी राजनीति की पिच पर अपनी पारी की शुरुआत कर रहे हैं। तृणमूल कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के लिए यूसुफ पठान को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। यूसुफ पठान पश्चिम बंगाल की बहरामपुर निर्वाचन क्षेत्र से उम्मीदवार हैं और वर्तमान में कांग्रेस नेता जो अधीर रंजन चौधरी हैं उनके खिलाफ वो चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि केवल भारत में ही खिलाड़ियों को राजनीति में आने की दिलचस्पी रही हो, बल्कि पूरी दुनिया में समय-समय पर जो खिलाड़ी हैं वो राजनीति में भी हाथ आजमाते रहे हैं, क्योंकि खिलाड़ी राजनीति से लगातार ऊपर नीचे रहते हैं, तो ऐसे में उनको लगता है कि चलो राजनीति कर ली जाए।
आइए अब आपको ऐसे राजनेताओं से मिलाते हैं जो कभी अलग-अलग खेलों के खिलाड़ी रहे हैं। अर्नाल्ड श्वार्ज़नेगर कैलिफोर्निया के गवर्नर रहे अर्नाल्ड का नाम दुनिया के दिग्गज बॉडी बिल्डर्स में शुमार है। उन्होंने रिकॉर्ड सात बार बॉडी बिल्डिंग का सबसे बड़ा खिताब मिस्टर ओलंपिया अपने नाम किया है। युवाओं के बीच बेहद लोकप्रिय रहे अर्नाल्ड एक सफल मॉडल, एक्टर और बिजनेसमैन भी रहे हैं। वो 2003 से 2011 तक कैलिफोर्निया के गवर्नर रहे हैं। दूसरा नाम आता है सनथ जयसूर्या का। क्रिकेट की दुनिया का एक और सितारा जो आज एक सफल राजनीतिज्ञ है। श्रीलंका के सनत जयसूर्या जो अपने टीम में होने के दौरान भी राजनीति में सक्रिय हो गए थे और संन्यास लेने के बाद 2010 में सनत सांसद के रूप में चुने गए। वो आज एक नेता के तौर पर भी काफी लोकप्रिय हैं। सनत ने उन्नीस सौ नवासी में श्रीलंकाई टीम में शामिल होकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू किया था और 22 साल की लंबी पारी खेली। इमरान खान पड़ोसी देश पाकिस्तान में क्रिकेटर से राजनेता बने इमरान खान को अपने प्रधानमंत्री बनने के सपने को पूरा करने के लिए 22 साल लग गए। इमरान खान ने पाकिस्तान की ओर से 1971 से उन्नीस सौ बानवे तक टेस्ट क्रिकेट खेले। इमरान खान की कप्तानी में पाकिस्तान की टीम उन्नीस सौ बानवे में वनडे में वर्ल्ड चैंपियन बनी। उनकी गिनती पाकिस्तान के दिग्गज क्रिकेटर्स में होती है। इमरान खान 2018 से 2022 तक पाकिस्तान के प्रधानमंत्री रहे और फिलहाल भ्रष्टाचार के आरोपों में जेल में बंद रहे।
तो ये थे वो राजनीति के खिलाड़ी जो भारतीय खेलों के खिलाड़ी भी रहे थे। ऐसे ही अगली बार फिर मिलेंगे किसी ऐसे ही एक और कार्यक्रम के साथ। जब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। जय हिंद।